हेलो व्यूअर्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे current affairs 13 July 2020 के लिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला पॉइंट आज का कह रहा है, Ola ने, Ola आपको पता होगा जो गाड़ियाँ हायर की जाती हैं, सर्विस है, Ola ने अपने डिजिटल भुगतान अनुभव को बढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ साझेदारी की है? यानी कि अब आप पेमेंट कर सकते हैं, Ola कैब अगर आप कभी भी बुक करते हैं तो आप पेमेंट कर सकते हैं phonepe के साथ में। मोबाइल मोबिलिटी प्लेटफॉर्म Ola ने अपने राइडर्स को अधिक भुगतान विकल्प उपलब्ध कराने के लिए डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म phonepe के साथ पार्टनरशिप की है। यह partnership mobility platform Ola app पर बेहतर डिजिटल भुगतान विकल्प प्रदान करने में सहायता करेगी। यानी आपका पेमेंट करना अब और आसान हो जाएगा अगर आप Ola बुक करते हैं तो। सेकेंड पॉइंट कह रहा है, व्यापक रणनीति साझेदारी और समुद्री संबंधों को बढ़ावा देने के लिए भारतीय तटरक्षक बल इंडियन coast गार्ड ने किस देश के तटीय बल के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? आपको बता दें, यह समझौता Indonesia के साथ किया गया है और सन 2018 में भी इसके साथ Indonesia के साथ कई समझौते किए जा चुके हैं। भारत और Indonesia के बीच व्यापक रणनीतिक साझेदारी को बढ़ावा देने के लिए भारतीय तटरक्षक और इंडोनेशियाई तटरक्षक के बीच एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। कोविड 19 महामारी के कारण वैश्विक यात्रा प्रतिबंधों के बीच वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर लेफ्ट साइड में Indonesia सी एंड coast का लोगो है और राइट साइड में भारतीय तटरक्षक का लोगो है और बीच में जो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से समझौता ज्ञापन पर सहमति हुई है। इस समझौता ज्ञापन का उद्देश्य जो है वो समुद्री कानून प्रवर्तन, समुद्री खोज और बचाव के साथ साथ समुद्री प्रदूषण प्रतिक्रिया में सहयोगी और सहकारी भागीदारी को बढ़ाना है। इसके बाद अगला पॉइंट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसे instagram की सबसे अधिक कमाई करने वाली सेलिब्रिटी के रूप में नामित किया गया है? तो इसको नामित किया गया है सबसे ज़्यादा कमाई जो है, यानी कि एक पोस्ट उनकी आईडी का जो है उसकी सबसे ज़्यादा कीमत लगती है Dwen Johnson की। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, मैंने इंक्लूड कर दिया है टॉप फाइव को। तो नंबर एक पर हैं Dwen Johnson, जिनके सेलिब्रिटी, जिनके जो फॉलोअर्स हैं वो 187 मिलियन से भी ज़्यादा हैं और जिनकी पर पोस्ट की कॉस्ट जो है वो वन मिलियन यूएस डॉलर से भी ज़्यादा है। सेकंड पर Kylie Jenner, Kylie Jenner, third पर football player Cristiano Ronaldo, fourth पर Kim Kardashian and fifth one is singer Ariana Grande.
Dwen Johnson को the rock के नाम से भी जाना जाता है। ये एक रेसलर यानी डब्ल्यू डब्ल्यू ई प्लेयर भी रह चुके हैं। Dwen Johnson ने instagram की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सेलिब्रिटी में काइली जेनर, जो अभी तक नंबर एक पर थी, उनको पिछाड़ कर अपने, उनको हरा कर या उनको पीछे करके यह खिताब अपने नाम किया है। Social media marketing firm Hopper HQ के अनुसार instagram पर जॉनसन के 2020 July तक 189 मिलियन फॉलोअर्स हो चुके होंगे या हो चुके हैं, जबकि जेनर के 183 मिलियन फॉलोअर्स हैं। ये फॉलोअर्स की संख्या लगातार बढ़ रही है। The rock को यानी Dwen Johnson को एक ब्रांडेड पोस्ट करने पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा, यानी भारत में, भारतीय रुपए में अगर कन्वर्ट करें तो सात दशमलव पाँच आठ करोड़ रुपए, यानी साढ़े सात करोड़ रुपए केवल एक पोस्ट करने के मिलते हैं। इससे पहले फोर्ब्स द्वारा उन्हें 2019 का हॉलीवुड का सबसे ज़्यादा राशि लेने वाला अभिनेता भी कहा गया था, यानी फोर्ब्स की सूची में वो सबसे महंगे यानी हाईएस्ट पेड एक्टर या सेलिब्रिटी भी रह चुके हैं। इसके बाद हम अगला पॉइंट देखते हैं। एशिया के सबसे बड़े और विश्व के दूसरे सबसे बड़े up time tier four design data centre का उद्घाटन भारत के किस शहर में किया गया? तो यह किया गया है Navi Mumbai, महाराष्ट्र में। जैसा कि आप पिक्चर में देख पा रहे होंगे, ये वर्ल्ड का सेकंड लार्जेस्ट और एशिया का largest up time tier four design data centre है। भारत और एशिया का सबसे बड़ा और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा अपस्ट्रीम tier 4 डिज़ाइन किया गया डेटा सेंटर Navi Mumbai के पनवेल क्षेत्र में 600 एकड़ की किरानंदानी फॉर्च्यून सिटी के अंदर स्थित है। डेटा सेंटर का उद्घाटन महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद की उपस्थिति में किया गया। इसके बाद हम अपनी अगली अगला पोस्ट, अगला क्वेश्चन देखते हैं। रिसर्च सेंटर इन्फॉर्म द्वारा जारी inform report inform report 2020 संकट और आपदाओं के प्रबंधन के लिए साझा साक्ष्य में भारत की रैंक क्या है? तो इंडिया जो है इन्फॉर्म रिस्क इंडेक्स 2020 में थर्टी फर्स्ट पोजीशन पर है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, रिसर्च सेंटर इन्फॉर्म द्वारा जारी सूचना रिपोर्ट 2020 संकटों और आपदाओं के प्रबंधन के लिए साझा साक्ष्य में भारत को इकतीसवां स्थान प्राप्त हुआ है। इस रिपोर्ट में सूचना जोखिम सूचकांक के आधार पर नंबर एक पर सोमालिया को रखा गया है।
सोमालिया आठ दशमलव नौ के सूचित जोखिम के साथ शीर्ष पर है। रिपोर्ट में एक सौ इक्यानवे देशों का विश्लेषण किया गया है। इसमें अगर हम सेकंड पोजीशन की बात करें तो सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक 8.6 के साथ और थर्ड पर साउथ सूडान और यमन एक साथ हैं 8.1 पॉइंट के साथ और फोर्थ पर अफगानिस्तान है और इसमें इंडिया जो है वो थर्टी फर्स्ट पोजीशन पर है। विशेष रूप से यह रिपोर्ट संयुक्त राष्ट्र कार्यालय द्वारा सभी सूचना सहयोगियों की ओर से मानवीय मामलों के समन्वयन के लिए बनाई गई है। इसके बाद हम अगला देखते हैं प्रश्न, किस राज्य ने एक अध्यादेश लाने का फैसला किया है जिसके तहत प्रति माह पचास हजार रुपये से कम वेतन वाले पचहत्तर प्रतिशत रोजगार राज्य के स्थानीय लोगों के लिए आरक्षित होंगे? यानी नौकरियों में डोमिसाइल लग रहा है और राज्य के ही लोगों को पचहत्तर प्रतिशत नौकरियाँ दी जाएंगी, बाहर से आने वालों के लिए केवल पच्चीस प्रतिशत नौकरियाँ ही ओपन रहेंगी। तो यह फैसला लिया है हरियाणा सरकार ने और यह मुख्यतः प्राइवेट जॉब्स के लिए है। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, Haryana to reserve 75% jobs with less than Rs fifty thousand salary in the private sector of the state for locals. खास बात यह है कि हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी की अध्यक्षता में राज्य में बेरोजगारी की बढ़ती दर को प्राथमिकता के आधार पर संबोधित करने के लिए हरियाणा मंत्रिमंडल ने एक अध्यादेश का मसौदा तैयार करने की मंजूरी दी है, जिसके तहत हरियाणा के स्थानीय लोगों के लिए पचास हजार रुपये प्रति माह से कम वेतन वाली नौकरियों को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षित किया जाएगा। जून 2020 के महीने में हरियाणा में देश के सभी राज्यों में सबसे अधिक बेरोजगारी तैंतीस दशमलव छः प्रतिशत थी। प्रस्तावित मसौदा अध्यादेश का नाम हरियाणा राज्य रोजगार स्थानीय उम्मीदवारों के अध्यादेश 2020। मसौदे का नाम याद रखिएगा, अध्यादेश का नाम क्या है? हरियाणा राज्य रोजगार स्थानीय उम्मीदवारों के अध्यादेश 2020 ये रखा गया है। इसके बाद हम अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने 9 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जम्मू में सीमा सड़क संगठन BRO border road organisation द्वारा बनाए गए कितने नए पुलों का उद्घाटन किया है? तो इसका उत्तर होगा छः। छः नए पुलों का उद्घाटन किया गया है कॉन्फ्रेंस के माध्यम से, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे।
खास बात यह है कि ये छह पुल लगभग 43 करोड़ रुपए की लागत से बनाए गए हैं। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने इन पुलों को राष्ट्र को समर्पित किया है। यह पुल सामरिक रूप से महत्वपूर्ण क्षेत्रों में सशस्त्र बलों को आवाजाही की सुविधा प्रदान करेंगे और सुदूर सीमावर्ती क्षेत्रों के समग्र आर्थिक विकास में भी योगदान देंगे। इन छह पुलों में से चार अखनूर सेक्टर में हैं, जिनमें पलानी ब्रिज, घोड़ा ब्रिज, फाड़ीवाला ब्रिज समेत अन्य शामिल हैं। इसके अतिरिक्त दो ब्रिज जम्मू सेक्टर में भी हैं। रक्षा मंत्री ने इन पुलों का उद्घाटन ऐसे समय में किया है जब चीन और पाकिस्तान के साथ सीमा विवाद चल रहा है। तो यह एक तरह से सीमा का मनोबल बढ़ा, बढ़ाता है। इसके बाद हम अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस सरकार, किस राज्य सरकार ने भूमिहीन किसानों को फसल ऋण देने हेतु balram yojana शुरू की है? अगर आपको 2018 की न्यूज़ थोड़ी बहुत भी याद होगी तो आपको याद होगा 2018 में एक योजना चली थी, बलराम तालाब योजना। यह भी उड़ीसा में ही चली थी। और जो balram yojana है भूमिहीन किसानों को फसल ऋण देने हेतु, यह भी हमारी उड़ीसा में ही चली है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, नवीन पटनायक जी मुख्यमंत्री उड़ीसा के। खास बात यह है कि इस योजना के तहत भूमिहीन कृषकों को संयुक्त देयता समूहों जेएलजीज के माध्यम से ऋण मिलेगा। balram yojana के तहत सरकार ने अगले दो वर्षों में सात लाख भूमिहीन किसानों को, लैंडलेस लेबरर्स को कृषि ऋण प्रदान करने का लक्ष्य रखा है। ग्रामीण और छोटे शहरों में कई बैंकों और प्राथमिक कृषि सहकारी समितियों की लगभग 6000 शाखाएँ क्रियान्वयन में समन्वयन करेंगी, यानी इस योजना के इम्प्लीमेंटेशन में हेल्प करेंगी। यह योजना National Bank for Agricultural and Rural Development यानी नाबार्ड, जो सेंट्रल एग्रीकल्चर बैंक है, N A B A R D, National Bank for Agricultural and Rural Development के सहयोग से आई है। इसके बाद हम कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स देखते हैं 13 July के लिए। पहला पॉइंट कह रहा है, ऑस्ट्रिया के स्पीलबर्ग में आयोजित Red Bull Ring Austrian Grand Prix 2020 किसने जीता है? तो ये जीता है वॉल्टेरी बोटास, जो फिनलैंड्स के फिनलैंड्स के रहने वाले हैं। इन्होंने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। 2020 की जो ऑस्ट्रियाई ग्रैंड प्रिक्स आधिकारिक तौर पर Formula One Rolex Grover Peace One के रूप में भी जानी जाती है। यह एक फार्मूला वन मोटर रेस थी जो ऑस्ट्रिया के स्पीलबर्ग, ऑस्ट्रिया कहाँ है?
सेंट्रल यूरोप में। रेड बुल रिंग में 5 July 2020 को आयोजित की गई थी। And the important thing about this event is that Lewis Hamilton entered the round as the defending world drivers champion and his team Mercedes as the defending world constructors champion. Max Verstappen was the defending racer winner, having won the 2018 and 2019 Austrian Grand Prix. The race was won by Mercedes driver Valtteri Bottas and Charles Leclerc in second of Ferrari and Lando Norris finishing third for McLaren, his first podium in Formula One. Norris became the third youngest driver ever to finish on the podium. After this, we'll see the next important point. किस राज्य ने पर्यटन बोर्ड ने intezaar aapka नाम का एक अभियान शुरू किया है? तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, intezaar aapka यह एक पर्यटन अभियान है और शुरू किया गया है मध्य प्रदेश राज्य में। मध्य प्रदेश जिसकी सीमा उत्तर में राजस्थान उत्तर प्रदेश से मिलती है, पूर्व में छत्तीसगढ़ से, दक्षिण में महाराष्ट्र से और पश्चिम में गुजरात से मिलती है। यहाँ पर पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए intezaar aapka नामक एक अभियान शुरू किया गया है। इस अभियान का नाम intezaar aapka रखा गया है और यह एक सोशल मीडिया अभियान है। मध्य प्रदेश में पर्यटन स्थलों की विशेषताओं का वर्णन तस्वीरों और वीडियो के माध्यम से किया जाएगा। इस अभियान के माध्यम से पर्यटन बोर्ड का लक्ष्य है कि पर्यटकों को टूर पैकेज की पेशकश करके पर्यटन क्षेत्र में विश्वास को स्थापित किया जाए। यह पैकेज विशेष रूप से कोविड नाइन्टीन संक्रमण से बचाव के लिए सुरक्षित यात्रा, प्रवास और भ्रमण को ध्यान में रखकर बनाए गए हैं। कुछ और देख लेते हैं इस न्यूज़ के बारे में। मध्य प्रदेश 2015 से 2017 तक लगातार तीन वर्षों के लिए सर्वश्रेष्ठ पर्यटन राज्य राष्ट्रीय पुरस्कार का विजेता है। राज्य में धार्मिक जैसे कि उज्जैन, सांची स्तूप, कुंडलपुर आदि से लेकर पुरातात्विक और प्राकृतिक जैसे कि कान्हा, बांधवगढ़, पंचमढ़ी आदि पर्यटन स्थल हैं। मध्य प्रदेश में पर्यटन क्षेत्र ने राज्य में हजारों लोगों को रोजगार का अवसर प्रदान किया है। साथ ही साथ हाल ही में मध्य प्रदेश के पर्यटन विकास निगम ने भी नोवेल कोरोना वायरस संक्रमण से बचाव के लिए आवश्यक सभी सुरक्षा मानकों का पालन करते हुए राज्य के तीन शहरों में खाद्य होम डिलीवरी सेवाओं की शुरुआत की है। इसके बाद हम देखते हैं अपना अगला एक्स्ट्रा पॉइंट। jharkhan स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान IARI के नए प्रशासनिक और शैक्षणिक भवन का नामकरण किसके नाम पर किया गया है? तो आपको नाम समझ में आ रहा होगा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पर किया गया है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जिन्हें संघ का संस्थापक कहा जाता है, जनसंघ का, ठीक है, जो कि बाद में बीजेपी पार्टी बनी थी, ये हमने अपने प्रीवियस वीडियोस में आपको बताया है।
jharkhan स्थित भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान IARI के नए प्रशासनिक और शैक्षणिक भवन का नाम भारतीय जनसंघ के संस्थापक स्वर्गीय डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी की 119वीं जयंती के अवसर पर उनके नाम पर रखा गया है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी जी का जन्म 6 जुलाई 1901 को एक बंगाली परिवार में हुआ था। उनके पिता आशुतोष मुखर्जी कलकत्ता उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे। इसके बाद हम देखते हैं अपना अगला point, UK India business council UKIBC ने किसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है? तो आप इमेज से देख पा रहे होंगे Jayant Krishna जी को नया सीईओ बनाया गया है यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल का। जयंत के पास, Jayant Krishna जी के पास भारत और ब्रिटेन में वरिष्ठ स्तर के कॉरपोरेट एवं सरकारी क्षेत्र में काम करने का व्यापक अनुभव है। इससे पहले वे कौशल भारत मिशन में सीईओ की भूमिका भी निभा चुके हैं। इसके अलावा एनएसडीसी राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के कार्यकारी निदेशक एवं चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर का कार्यभार भी संभाल चुके हैं। इसके बाद हम अगला अगला पॉइंट देखते हैं, क्लाइमेट एक्शन पर वर्चुअल मिनिस्टीरियल के चौथे संस्करण में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो ये हम देख पा रहे होंगे इमेज से, वर्चुअल मिनिस्टीरियल के चौथे संस्करण में भारत का प्रतिनिधित्व प्रकाश जावड़ेकर जी ने किया है। जलवायु पर एक्शन को लेकर मंगलवार को दुनिया भर के मंत्रियों की चौथी वर्चुअल वार्ता वार्ता हुई। इसे संबोधित करते हुए केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर जी ने कहा कि विकासशील देशों में जलवायु एक्शन को और मजबूत करने के लिए 2020 तक एक ट्रिलियन डॉलर का वादा पूरा नहीं हुआ है। मुझे उम्मीद है कि शेष पाँच महीनों में वादा किया गया धन जुटाया जाएगा और वितरित भी किया जाएगा। एक ट्रिलियन डॉलर का वादा, ठीक है। अगला हम पॉइंट देखते हैं, नरेंद्र मोदी जी ने एशिया के सबसे बड़े 750 megawatt ultra mega solar plant का अनावरण कहाँ करेंगे? तो यह योजना है मध्य प्रदेश के रीवा की। मध्य प्रदेश के रीवा जिले में एशिया का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 750 मेगावाट के अल्ट्रा मेगा और सौर ऊर्जा संयंत्र को राष्ट्र को समर्पित करेंगे। यह Rewa ultra mega solar limited व एमपी ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड और भारत की सौर ऊर्जा निगम की एक ज्वाइंट वेंचर है। यानी तीन कंपनियाँ हैं इसमें, कौन-कौन सी? Rewa ultra mega solar limited, MP Urja Vikas Nigam limited और सेंट्रल इंडिया की सौर ऊर्जा निगम, ये तीन कंपनियों का मिलकर एक जॉइंट वेंचर है। प्लांट के अंदर सौर ऊर्जा से बिजली उत्पादन के लिए तीन यूनिट हैं। तीनों इकाइयों से 250 250 मेगावाट बिजली का उत्पादन होगा। जैसा कि आप इमेज से देख पा रहे हैं, शिवराज सिंह चौहान जो एमपी के करंट सीएम हैं और श्रीमती आनंदी पटेल जी जो राज्यपाल हैं मध्य प्रदेश जी की, और इन्हीं के साथ साथ श्री आर के सिंह जी जो राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं भारत सरकार के विद्युत नवीन एवं नवीनीकरण ऊर्जा मंत्रालय के। इसके बाद हम देखते हैं जो भी Current Affairs हैं वो अपने अगले वीडियो में। Thanks for watching.